हेलो फ्रेंज मैं हूँ राद चोहन और आप देख रहे हैं टेकनिकल अपयो चैनल दोस्तों आई होप कि आप सब ठीक होंगे और आज की वीडियो में जो आपको मैं एपिन सेटिंग बताने वाला हूँ वो आपके हर किसी सिब में वर्क करेगा वो चाहे आपके जियो का एट कि दोस्ते इपिन सेटिंग को इंस्टॉल करने से पहले आपको उसे क्रियेट करना होगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल में जो सेटिंग है उसे ओपन करना है और जब आप सेटिंग को ओपन करेंगे तो उसके बाद आपको मोबाइल नेटर्क का ए प्लिक करना है जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपको मोवाईल में आपको फोल्डर दिख सकता है या फिर आपको कहीं प्लस का इकोन भी देख सकता है तो आपको उस पर तो जैसे दोस्तों आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है और इस टाइप का फेल्डर ओपन होगा लेकि दोस्तों जो एक इन सेटिंग में आपको बताने वाला हूं पहले से create कर चुका हूँ क्योंकि उस्कों मेरे को पहले जो है उसको टेस्ट करना था कि कितनी speed दे रहा है क्योंकि उसी के बाद मैं आपको इसे provide करता तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो पहले वाला default वाला है और दूसरा जो है मैंने उसे create किया है तो इसे हम open करते हैं तो दोस्तों जब आप उस form को आप fill up करना है तो उसमें आपको name में क्या करना है आपको name में लिखना होता है दोस्तों आपको alpha उसके बाद लिखना है आपको x pro plus और उसके बाद लिखना है 2.3 और उसे ok कर देना है और उसके बा प्रॉक्सी में तो प्रॉक्सीब आपको लिखना है 10 उसके बाद आपको यह पर डाट लगाना है फोर्डबट を डोट ऑफाइब और इसे ओके कर देना है है oh, 마스큰 आपको लिखना है 8080 एके कर देन से ऑके एके मेरे तो server उसके लिखनें web www.google.com और इसे OK कर देना है और इसके बाद दूस्तों MMSC और MMS proxy वगरा सबको इन्हें आपको not set रहने देना है और यह MCC MNC यह जो आपके area के हिसाब से आपके set रहते हैं तो आपको इन्हें कोई भी छेट खानी नहीं करनी है अब आते हैं authentication टाइप में तो आपको सबसे नीचे option मिलेगा आपको PAP और CHAP को तो आपको सबसे जो है select कर लेना है और APN टाइप में आते हैं तो आपको से default ही रहने देना है और इसके बाद दोस्तों आपको जब हम इसे जो है नीचे आते हैं तो आपको यहां पर मिलेगा APN प्रोटोकॉल तो यहां पर आपका जो है APV4 या फिर IPV6 हो सकता है तो आपको इसको जो सबसे जो लास्ट वाला है IPV4 और IPV6 तो आपको इसे ही select करना है और APN रो में प्रोटोकॉल में आपको सेम करना है और इसके बाद दोस्तों सबसे जो most setting है वो है आपकी बेरर तो बेरर में दोस्तों आपको बता देता हूं आपको यहां पर जो है का option आता है तो आपको LTE Select कर लेना है तो जैसे कि अब इसे select करेंगे उसके बाद आपको उपर से done कर देना है जिसके बाद की आपका जो APN है पूरी तरीकी से create हो चुका है और इसके तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पर हमें जो डाउनलोड स्पीड हो आपको 17 Mbps और यहां पर जो अप्लोड स्पीड हो 1.92 Mbps मिल रही है तो दोस्तों यहां पर हम इस पर अगर आप ट्रस्ट नहीं करते हैं तो मापको यह बार डाउनलोड करके दिखा देता हूं कि यहां पर आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूं यहां पर जो है आपको यह बार एक मूवी को डाउनलोड करके दिखा देता यहां तक कि आपको 10 Mbps तक मिट जाएगी तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए सेर कीजिए और अगर आपको मेंने में कोई क्वेश्चेनल तो आप कमेंट कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक इस चैनल